नमस्कार विद्यार्थियों, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे आज कक्षा साथ महा भारत का दस्वा चैप्टर लाख का घर काध्धन करेंगे इस कक्षा में आपका बहुत-बहुत स्वागत है भीम के बाहुबल और अर्जुन की युद कुशलता को देखकर दुर्योधन दिन प्रती दिन जलने लगा और वो ऐसे उपाय सोचने लगा जिससे की पांड़ों का नाश किया जा सके इस कुमंत्रना में उसके मामा शकुनी और कर्ण उसके सलाकार बने हुए थे तो जो दृतरास्ट थे वो बहुत बुद्धिमान गयक्ती थे लेकिन दृड़ निष्चे की उनमें कमी थी वो अपनी बात पे स्थर नहीं रह सकते थे वो अपने भतिजों से बहुत स्ने करते थे बहुत प्रेम करते थे लेकिन अपने बेटों से उनका मोहू भी बहुत ज़ादा था इसलिए उनको पता होते हुए कि मेरा बेटा गलत राहा पर चल रहा है कुराहा पर है उसको सही राहा पर लाने की बजाए उसने उसका साथ दिया इधर पांडाओं की लोग प्रियता को देख कर वो दिनों दिन चड़ने और पुडने लगा सभाओं में चोराहों पर लोग चर्चा करते कि युदिस्ट्र कोई राजा बनना चाहिए वही सभी के साथ म्याय का व्यावार करेगा क्योंकि युदिस्ट्र के पिता पांडू राजा थे लेकिन उनकी असमे मृत्यु हो जाने के कारण कुछ समय के लिए धृत राज राज का संभाला अब चूकि युदिस्ट्र बड़े हो गए हैं तो धृत्रास्ट को राज रखने का कोई अधिकार नहीं है और भीश्म पितामे को भी पंडू का राज युदिस्ट्र को दिलवा देना चाहिए इस तरह की चर्चाएं शहर में होने लगी जो जो पंडू की लोग प्रियता बढ़ने लगी दुरियोधन की चिंता और बढ़ने लगी वो दिनो दिन पूडने लगा चड़ने लगा एक दिन वो दृत्रास्ट को अकेले में पाकर बोला पिताजी आप जन से अंध्य होने की कारण आपको राजा नहीं बनाया गया जबकि आप तो बढ़े थे राजा तो आपको बनना चाहिए थारा आपकी जगए आपके छोटे भाई पांडू को राजा बना दिया गया चुकि जब तो आप नहीं बन पाए लेकिन अब तो आपके बच्चे हो गए है तो नियमानुसार तो राज हमें मिलना चाहिए यदि युदिस्ट्र को राजा बना दिया गया तो पीडियों तक हम राज सिंगासन का मूह नहीं देख पाएंगे और पिता जी ये अपमान तो हमसे बिलकुल नहीं साहा जाएगा दृतरास्ट्र बोले बेटा युदिस्ट्र तो प्रजाजनों के लिए बहुत जान देता है जान मिछावर करता है बहुत सने करता है प्रजाजनों से वो बहुत नयायका भी पक्का है धर्म के विरुद नहीं जाता है अपने पिता की तरह गुरुमान भी है तो सभी प्रजाजन उसको बहुत चाते हैं इसलिए उसके खलाब तो कुछ भी कर पाना संभव है दुरियोधन बोला पिता जी आपको करना कुछ नहीं है आप तो किसी तरह से पान्डवों को वारनावत के मेले में भेज दीजिए और मैं विश्वास दिलाता हूँ यदि वो वह जाएंगे तो राज हमारा होगा और वो लोट कर भी आएंगे तो हमें कोई परिशानी नहीं होगी इस बीच अपने पिता पर और अधिक दबाव बनाने के लिए दुरियोधन ने कुछ कूट नीतिगों को अपने पक्ष में कर लिया जिनमें एक करनिक नाम का ब्रामन प्रमुख था जो की शकुनी का मंत्री था और वो तरह तरह के उधारन देकर के राजनीतिक दलीले देकर के और धृतरास्ट को समझाने लगा धृतरास्ट को बहकाने लगा तरह तरह से उकसाने लगा दिरतरास्ट उसकी बातों में आ गए, सोचने लगे, इतने में जो दुरियोधन के प्रिष्ट पोशक जो थे या उसको जो साथ दे रहे थे, वो पांडवों के पास जा जाकर वार्णावत के मेले की तारीफ करने लगे, प्रशुनसा के पुल बांगने लगे, जिससे पांड मेह से आग्याली और अपनी माता कुंती के साथ वार्णावत के लिए रवाना हो गए, पांडवों की चले जाने की खबर पाकर दुरियोधन की खुशी का ठिकाना नहीं रहा, और वो अब तरकीब सोचने लगे कि किस तरह से पांडवों का नाश किया जाए, सर्वनाश किय उसने अपने मंत्री पुरोचन को बुलाया और गुप्त योजना उसे बताई, और गुप्त योजना के तहर पांडवों का काम तमाम करने का उसको आदेश दिया और वार्णावत रेज दिया, पुरोचन ने बहुत तिवर गामी रख लिया, नि जो तेजी से चलता है वो पांडवों से पहले ही वो वार्णावत पहुँच गया, वार्णावत पहुँच कर उसने सारी तयारी कर ली, कि जब तक घर नहीं बन जाता है, तब तक उसने जाते ही घर बनाने का काम शुरू कर दिया, एक सुन्दर सा भवन बनाया, जो की सन, लाख, मुम, गी, तेल, च कि जो से निर्मित किया गया, लेकिन उसकी बाहरी दीवारों से पता नहीं चलता था कि इसमें इस तरह की सामगरीता इस्तिमाल हुआ है, तो लेकिन जब पांडवों पहुचे तब तक तो भवन नहीं बन सकता था इतना जल्दी, तो पुरोचन ने उनके और कहीं ठैरने की तब तक तयारी कर रगी, दुरियोधन की यह योजना थी, कि पांडव उस दिर इस लाग के घर में रहेंगे, और जब वो निशंक हो जाएंगे, जब उनको किसी तरह का कोई वहम नहीं रहेगा, आराम से रहने लगेंगे, तब एक रात इसमें आग लगा दी जाएगी, औ आता कुंदी के साथ, अब पार तो यहीं समापत होता है, लेकिन आपके मन में प्रश्न रह गया होगा, कि पांडव जलकर मरे या बचे, तो इस प्रश्न का उत्तर पाने के लिए अगला वीडियो देखेंगे हम, अगले चेप्टर को पढ़ेंगे पांडवों की रक्षा, तब तक के लिए धन्यवाद!